Welcome friends, Acharyam पर आपका स्वागत है। दोस्तों, हम चर्चा करेंगे मध्य प्रदेश vyapam द्वारा आयोजित होने वाली group 5 paramedical के वैकेंसीज के बारे में, और हम यहाँ पे बताएंगे कि आवश्यक योग्यता क्या होनी चाहिए और ये वैकेंसीज किस किस पोस्ट में और कहाँ कहाँ किस किस विभाग में निकली हैं। तो दोस्तों, हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आइए देखते हैं सीरियल नंबर फर्स्ट में। यह संचालनालय पशुपालन मध्य प्रदेश भोपाल विभाग में है ये। इसमें सहायक पशु चिकित्सा क्षेत्राधिकारी कुल 155 पद हैं। वेतनमान दोस्तों हम यहाँ पे देखें 25,300 से 80,500 का स्केल रखा गया है। टेन प्लस टू परीक्षा विज्ञान गणित कृषि से उत्तीर्ण होनी चाहिए। अनिवार्य न्यूनतम योग्यता मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से पशुपालन विज्ञान में द्वितीय वर्षीय डिप्लोमा उत्तीर्ण होना चाहिए। भूतपूर्व सैनिकों के लिए रिमाउंट वेटरिनरी कॉर्प में ड्रेसर ग्रेड 1 एवं 2 के रूप में 15 वर्ष की सेवाएं पूर्ण हों। तो ये रहा serial number 1। Serial number 2 में फ्रेंड्स सहायक पशु चिकित्सा अधिकारी की पोस्ट है। इसमें हम देखेंगे कितनी पोस्ट हैं टोटल यहाँ पे हो रही हैं 39 और वेतनमान 25,300 से 80,500। शैक्षणिक योग्यता टेन प्लस टू विज्ञान गणित कृषि से उत्तीर्ण, मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से पशुपालन विज्ञान में द्वितीय वर्षीय डिप्लोमा उत्तीर्ण। भूतपूर्व सैनिकों के लिए रिमाउंट वेटनरी कार्प में ड्रेसर ग्रेड 1 एवं 2 के रूप में 15 वर्ष की सेवाएं पूर्ण होने पर। ये अब आते हैं दोस्तों सीरियल नंबर 2 में संचालनालय स्वास्थ्य सेवाएं मध्य प्रदेश भोपाल डिपार्टमेंट में। यहाँ पे पुरुष स्टाफ नर्स की पोस्ट हैं, टोटल हैं 356। इसमें सातवां वेतनमान 28,700 लेवल 7 रखा गया है। शैक्षणिक योग्यता में फ्रेंड्स होना चाहिए 12वीं फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी विषय से न्यूनतम 50% अंकों के साथ। फिर मान्यता प्राप्त शासकीय अशासकीय नर्सिंग कॉलेज से नियमित छात्र के रूप में बीएससी नर्सिंग न्यूनतम 50% अंकों के साथ और मध्य प्रदेश नर्सिंग काउंसिल का जीवित पंजीयन। इसी में पद कोड 4 में पुरुष स्टाफ नर्स जो 20% संविदा कर्मियों के लिए आरक्षित है, इसमें वेतनमान और योग्यता सेम रखी गई है। फिर आते हैं जेल मुख्यालय जेल विभाग में मध्य प्रदेश भोपाल में। यहाँ पे जो vacancy है मेल नर्स की है, 14 पद हैं और यहाँ पे जो स्केल रखी गई है दोस्तों सेवन सी सेवन्थ पे कमीशन का ही है, लेवल 7, 28,700 से 91,300। इसमें ten plus two high school परीक्षा उत्तीर्ण या पुरानी प्रणाली के अंतर्गत हायर सेकेंडरी परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। प्रशिक्षित होना चाहिए नर्स पुरुषों महिलाओं और बालकों में 3 वर्ष का सामान्य नर्सिंग प्रशिक्षण नर्स पंजीयन परिषद में रजिस्ट्रीकृत होना चाहिए। इसी में पद कोड 6 है मेल नर्स का जो संविदा कर्मियों के लिए आरक्षित है। पद कोड, अ, वेतनमान और शैक्षणिक योग्यता समान रखी गई है ऊपर के जैसे। फिर बैकलॉग सीधी भर्ती में मेल नर्स के बीस पद हैं, स्केल और यहाँ पे जो शैक्षणिक योग्यता है इसमें भी सेम रखी गई है। अब आइए देखते हैं पद कोड एट में बैकलॉग सीधी भर्ती मेल नर्स कुल एक पद है और ये संविदा कर्मियों के लिए आरक्षित है। इसमें भी वेतनमान अट्ठाईस हज़ार सात सौ से इक्यानवे हज़ार तीन सौ का स्केल, हायर सेकेंडरी परीक्षा उत्तीर्ण और तीन वर्ष का सामान्य नर्सिंग प्रशिक्षण नर्स पंजीयन परिषद में रजिस्ट्रीकृत। फिर आते हैं फ्रेंड्स सीधी भर्ती फार्मासिस्ट ग्रेड टू, तीन पद हैं और ये स्केल दिया है सिक्स वेतनमान का है, ये छठवें वेतनमान का बावन बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ ग्रेड पे उन्नीस सौ। इसमें पीसीबी के साथ हायर सेकेंडरी परीक्षा उत्तीर्ण होनी चाहिए और भेषज भेषजज्ञ फार्मासिस्ट का डिप्लोमा हो, साथ में फार्मेसी काउंसिल में रजिस्ट्रेशन हो। बैकलॉग सीधी भर्ती फार्मासिस्ट ग्रेड टू, ये भी सेम ही है इसमें। फिर है कार्यालय अधिष्ठाता Chhindwara institute of medical sciences Chhindwara Madhya Pradesh. इसमें दोस्तों टेक्नीशियन के कुल पद हैं तेईस। इसमें यदि हम स्केल की बात करें तो बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ का स्केल है। पीसीबी के साथ टेन प्लस टू होना चाहिए और डीएमएलटी या बीएमएलटी में डिग्री डिप्लोमा प्रमाण पत्र और जो इसका पैरामेडिकल काउंसिल का जीवित पंजीयन प्रमाण पत्र होना चाहिए। इसी तरह इसमें संविदा कर्मियों के लिए जो छः पद निर्धारित किए गए हैं, स्केल और शैक्षणिक योग्यता समान रखी गई है। फिर दोस्तों आइए देखते हैं नेक्स्ट पेज में। तो फ्रेंड्स यहाँ पे संचालनालय आयुष मध्य प्रदेश भोपाल आयुष औषधालय एवं चिकित्सालयों के लिए यहाँ पे है आयुर्वेद कंपाउंडर के एक सौ चौहत्तर पद हैं। इसमें टेन प्लस टू होना चाहिए। मान्यता प्राप्त संस्था से आयुर्वेद कंप्यूटर का एक वर्ष कंपाउंडर का एक वर्षीय प्रशिक्षण उत्तीर्ण तथा आयुर्वेद में डी फार्मा उत्तीर्ण होना चाहिए और पंजीयन अनिवार्य है। सीधी भर्ती होम्योपैथी कंपाउंडर का तीन पद है। इसमें भी पच्चीस हज़ार तीन सौ से अस्सी हज़ार पाँच सौ का स्केल है। टेन प्लस टू होना चाहिए। होम्योपैथी कंपाउंडर का एक वर्षीय प्रशिक्षण उत्तीर्ण और मध्य प्रदेश सह चिकित्सीय परिषद में पंजीयन। फिर है यूनि यूनानी कंपाउंडर में यहाँ पे सैंतीस पद हैं यूनानी कंपाउंडर के। वेतनमान पच्चीस हज़ार तीन सौ से अस्सी हज़ार पाँच सौ, टेन प्लस टू होना चाहिए, जिसमें उर्दू एक विषय हो। मान्यता प्राप्त संस्था से यूनानी कंपाउंडर का प्रशिक्षण उत्तीर्ण और मध्य प्रदेश सह चिकित्सीय परिषद में पंजीयन। फिर है स्टाफ नर्स का फ्रेंड, टोटल पोस्ट है यहाँ पे पैंतीस, अट्ठाईस हज़ार सात सौ से इक्यानवे हज़ार तीन सौ का स्केल और टेन प्लस टू होना चाहिए। बीएससी नर्सिंग या जीएनएम परीक्षा उत्तीर्ण और नर्सिंग काउंसिल में पंजीयन। फिर आते हैं आयुष मध्य प्रदेश भोपाल शासकीय स्वशासी आयुष महाविद्यालय एवं चिकित्सालयों के लिए। तो सीधी भर्ती स्टाफ नर्स की है।
कुल पद हैं इसमें 88 और जो इसका स्केल है अट्ठाईस हज़ार सात सौ इक्यानवे हज़ार तीन सौ है। बीएससी नर्सिंग जीएनएम परीक्षा उत्तीर्ण और संबंधित बोर्ड में रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। फिर है सीधी भर्ती फार्मासिस्ट आयुर्वेद 28 पद हैं, पच्चीस हज़ार तीन सौ से अस्सी हज़ार पाँच सौ का स्केल है, ten plus two P C B के साथ होना चाहिए और आयुर्वेद फार्मेसी पाठ्यक्रम में उपाधि संबंधित परिषद में पंजीयन होना चाहिए। फिर है फ्रेंड्स फार्मासिस्ट यूनानी दो पद हैं, इसमें पच्चीस हज़ार तीन सौ से अस्सी हज़ार पाँच सौ का स्केल है, भौतिकी रसायन जीव विज्ञान के साथ उच्चतर माध्यमिक टेन प्लस टू यूनानी फार्मेसी पाठ्यक्रम में पत्तोपराधि और संबंधित परिषद में पंजीयन। फिर है फ्रेंड्स पैथोलॉजी टेक्नीशियन का एक पद है, यहाँ पे पच्चीस हज़ार तीन सौ से अस्सी हज़ार पाँच सौ का स्केल दिया हुआ है। माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल से ten plus two P C B के साथ लेबोरेटरी टेक्नीशियन पाठ्यक्रम उत्तीर्ण और मध्य प्रदेश पैरामेडिकल परिषद में रजिस्ट्री मतलब पंजीयन। फिर है लैब टेक्नीशियन बत्तीस पद हैं, पद कोड ट्वेंटी वन, स्केल पच्चीस हज़ार तीन सौ से अस्सी हज़ार पाँच सौ दिया हुआ है। शैक्षणिक योग्यता माध्यमिक शिक्षा मंडल से ten plus two physics chemistry biology और समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण, लेबोरेटरी टेक्नीशियन पाठ्यक्रम उत्तीर्ण और मध्य प्रदेश पैरामेडिकल परिषद में रजिस्ट्रीकरण। मैं दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ और उल्लेख करना चाहूँगा कि मुझे ऐसा लग रहा है कि जो लैब टेक्नीशियन का स्केल है उसको डाउन कर दिया गया है, क्योंकि जो पहला अगर हम पहले वाले विज्ञापन की बात करें तो उसमें अट्ठाईस हज़ार सात सौ वाला स्केल लैब टेक्नीशियन को दिया जाता था। जब आप यहाँ पे डिमांड कर रहे हो कि फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी के साथ टेन प्लस टू हो और साथ में लैब टेक्नीशियन का पाठ्यक्रम उत्तीर्ण हो, मतलब दो साल का डीएमएलटी हो और मध्य प्रदेश पैरामेडिकल परिषद में रजिस्ट्रीकरण हो, यहाँ पे स्केल कम दी गई है। फिर है ओटी टेक्नीशियन की पोस्ट फ्रेंड, इसमें पच्चीस हज़ार तीन सौ से अस्सी हज़ार पाँच सौ लेवल सिक्स दिया गया है, टेन प्लस टू होना चाहिए, समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण, ओटी टेक्नीशियन पाठ्यक्रम उत्तीर्ण और पाठ मध्य प्रदेश पैरामेडिकल परिषद में रजिस्ट्रीकरण। ऑडियोमेट्रिस्ट की पोस्ट है, कुल पद हैं चार, इसमें माध्यमिक शिक्षा मंडल से पीसीबी में टेन प्लस टू होना चाहिए, ऑडियोमेट्री प्रमाण पत्र उत्तीर्ण, मध्य प्रदेश पैरामेडिकल परिषद में रजिस्ट्रीकरण। फिर है पद कोड ट्वेंटी फोर सीधी भर्ती क्षार सूत्र टेक्नीशियन की, इसमें पच्चीस हज़ार तीन सौ से अस्सी हज़ार पाँच सौ लेवल सिक्स और इसमें ओटी लेबोरेटरी टेक्नीशियन पाठ्यक्रम उत्तीर्ण टेन प्लस टू पीसीबी के साथ परिषद में पंजीयन। फिर है फ्रेंड्स एक्सरे टेक्नीशियन, कुल पद हैं चार, पच्चीस हज़ार तीन सौ से अस्सी हज़ार पाँच सौ level six, ten plus two physics chemistry biology x-ray technician का पाठ्यक्रम उत्तीर्ण और पैरामेडिकल काउंसिल में रजिस्ट्रेशन। फिर है भैषज्य कल्पक एक पोस्ट है, इसमें पच्चीस हज़ार तीन सौ से अस्सी हज़ार पाँच सौ का स्केल टेन प्लस टू।
आयुर्वेदिक, आयुर्वेद फार्मेसी पाठ्यक्रम में पत्रोपाधि उत्तीर्ण, मध्य प्रदेश में पैरामेडिकल परिषद में रजिस्ट्रीकरण। फिर आइए देखते हैं सीधी भर्ती रेडियोग्राफर पच्चीस हज़ार तीन सौ से अस्सी हज़ार पाँच सौ का स्केल, माध्यमिक शिक्षा मंडल से ten plus two P C B के साथ रेडियोग्राफर और मध्य प्रदेश पैरामेडिकल परिषद में रजिस्ट्रीकरण। सीधी भर्ती रिफ्रैक्शनिस्ट की पोस्ट है, तीन पद हैं, इसमें पच्चीस हज़ार तीन सौ से अस्सी हज़ार पाँच सौ के स्केल ten plus two PCB के साथ और रिफ्रैक्शन प्रमाण पत्र उत्तीर्ण और पैरामेडिकल काउंसिल में पंजीयन। फिर है पंचकर्म टेक्नीशियन, इसमें माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल अथवा किसी बोर्ड से भौतिकी, रसायनिक, जीव विज्ञान के साथ पीसीबी के साथ टेन प्लस टू पंचकर्म टेक्नीशियन पाठ्यक्रम उत्तीर्ण और पैरामेडिकल परिषद में रजिस्ट्रीकरण। फिर है असिस्टेंट लैब टेक्नीशियन की पोस्ट, एक पद है, उन्नीस हज़ार पाँच सौ से बासठ हज़ार का स्केल है, टेन प्लस टू पीसीबी के साथ लैब टेक्नीशियन प्रमाण पत्र और मध्य प्रदेश पैरामेडिकल परिषद में रजिस्ट्रीकरण। फिर है पंचकर्म सहायक, महिला एवं पुरुष दोनों एलिजिबल हैं, कुल तैंतालीस पोस्ट हैं, उन्नीस हज़ार पाँच सौ से बासठ हज़ार का स्केल रखा गया है, पीसीबी के साथ टेन प्लस टू पंचकर्म प्रमाण पत्र उत्तीर्ण और पैरामेडिकल परिषद में रजिस्ट्रीकरण। फिर आइए देखते हैं लेबोरेटरी सहायक लैब असिस्टेंट के पैंतीस पद हैं, उन्नीस हज़ार पाँच सौ से बासठ हज़ार का स्केल यहाँ पे टेन प्लस टू पीसीबी के साथ और लैब टेक्नीशियन का प्रमाण पत्र पैरामेडिकल में, पैरामेडिकल काउंसिल में रजिस्ट्रेशन। सीधी भर्ती हेयर ड्रेसर के, सीधी भर्ती ड्रेसर के तेरह पद हैं, शैक्षणिक योग्यता टेन प्लस टू, प्राथमिक उपचार प्रशिक्षण प्रमाण पत्र उन्नीस हज़ार पाँच सौ से बासठ हज़ार का स्केल। फिर है पद कोड थर्टी फोर कंपाउंडर आयुर्वेद के दो पद हैं, यहाँ पे पच्चीस हज़ार तीन सौ से अस्सी हज़ार पाँच सौ का scale ten plus two P C B के साथ, यहाँ पे टेन प्लस टू ही लिखा हुआ है। आयुर्वेद प्रशिक्षण प्रमाण पत्र तथा समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण, पैरामेडिकल काउंसिल में रजिस्ट्रेशन। सीधी भर्ती कंपाउंडर यूनानी की पोस्ट है, यहाँ पे तीन पद हैं, पच्चीस हज़ार तीन सौ से अस्सी हज़ार पाँच सौ का स्केल, उच्चतर माध्यमिक टेन प्लस टू परीक्षा उत्तीर्ण और यूनानी प्रशिक्षण प्रमाण पत्र मध्य प्रदेश शासकीय चिकित्सीय परिषद में रजिस्ट्रेशन। डार्क रूप रूम अटेंडेंट की पोस्ट है, उन्नीस हज़ार पाँच सौ का स्केल है, चार पद हैं, उन्नीस हज़ार पाँच सौ से बासठ हज़ार का, टेन प्लस टू होना चाहिए पीसीबी के साथ, रेडियोग्राफर परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए और मध्य प्रदेश पैरामेडिकल परिषद में रजिस्ट्रीकरण होना चाहिए। तो दोस्तों ये एलिजिबिलिटी क्या है, स्केल क्या है, कौन-कौन से पद हैं, कहाँ कहाँ किस किस की विभाग में रिक्त हैं। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैंने जो अभी latest Vyapam group five vacancy publish हुई है बताने की कोशिश की है। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना ना भूलिए भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट नोटिफिकेशन में। आप सबका दिन शुभ हो। धन्यवाद।